हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। मित्रों, एक बार फिर आपसे स्वागत करता हूं आप सभी मित्रों का, आप सभी दर्शकों का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। मित्रों, आज के इस वीडियो में आपने थंबनेल एवं टाइटल में देख लिया होगा कि हम किस विषय पर चर्चा करने वाले हैं। हाँ मित्रों, चने की फसल में अधिकतम सिंचाई कितनी बार और किस किस समय हमें करनी चाहिए। मित्रों, मेरे काफ़ी मित्रों ने कमेंट कर कर मुझसे सवाल पूछा है, इसलिए मैंने यह वीडियो अपलोड करने की सोची। वैसे तो हमारे मालवा क्षेत्र में कई किसान भाई जानते हैं कि किस समय हमें सिंचाई करनी चाहिए, किंतु जिन मित्रों ने मुझे यह कमेंट लिखा था कि हमें चने में अधिकतर कितनी बार सिंचाई कर देना चाहिए, तो मैंने इस विषय पर वीडियो बनाया। मित्रों, जानकारी अवश्य पसंद आएगी और जानकारी पसंद आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही आपके इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबाइएगा, ऊपर वाले आल बटन को, ताकि मैं आपको हर ऐसे नोटिफिकेशन मिल सके जब भी कोई आपका भाई आपके इस यूट्यूब चैनल पर वीडियो अपलोड करे तो। तो शुरू कर लें जानकारी। मित्रों, पहली सिंचाई हमें फूल आने से पहले कर देनी चाहिए। हाँ किसान भाई, हमें पहली सिंचाई हमारी चने की फसल में बुआई के बाद 45 दिन के बाद हमें पहली सिंचाई कर देना चाहिए। उस समय हमें करने का मकसद यह रहता है, हमारी फसल में जब भी फूल नहीं आते हैं तो हमारी फसल की अच्छी ग्रोथ हो जाती है एवं जड़ मजबूत हो जाती है, वहीं तना भी फैल जाता है। तो उस समय हमें पहली सिंचाई कर देना चाहिए। पहली सिंचाई के बाद हमें अगली सिंचाई किस स्टेप में करें, इस विषय पर भी चर्चा कर लेते हैं। मित्रों, वैसे तो एक सिंचाई पर्याप्त रहती है। हमारे मालवा क्षेत्र में कई क्षेत्र ऐसे हैं कि जहां एक सिंचाई के बाद ही चने की फसल अच्छी पैदावार देती है। लेकिन मित्रों, कई क्षेत्र ऐसे होते हैं कि जहां अच्छी प्रकार से एक पानी में अपना चना जो है ग्रोथ नहीं कर पाता है, तो हमें दूसरी सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है। तो दूसरी सिंचाई जो है हमें दोस्तों करने का समय जो है वह आता है फूल परिपक्व होने के बाद में। हाँ मित्रों, दूसरी जो सिंचाई हम कर सकते हैं पिचहत्तर दिन की अवस्था में, बुआई से पिचहत्तर दिन की अवस्था में हम दूसरी सिंचाई कर सकते हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, हमारे चने की फसल में परिपक्व फूल हो चुके हैं, परिपक्व चना हो चुका है, यानी कि कोई भी फूल बाकी नहीं बचा है, एक दो जो है सिरे पर ही है। तो उस समय हमें सिंचाई करने से काफ़ी लाभ होता है, क्योंकि मित्रों जब हमारे चने में फल बनने लगता है उस समय जब पानी मिलता है तो चना और भी अच्छा पकता है। इसमें फल में एक एक चने के बजाय दो दो तीन तीन चने आने की संभावना बढ़ जाती है। साथ ही हमारा चना अच्छा मजबूत, ठोस, बड़े कंद वाला, बड़े फल वाला बनने का ज़्यादा चांस होता है। इसलिए हमें दूसरी सिंचाई बोने से पिचहत्तर दिन की बात कर देनी चाहिए। तो किसान भाई, यही एक छोटी सी जानकारी थी इस वीडियो में आज मेरे पास, जो कि चने में हम कब, किस समय, कितनी बार सिंचाई अधिक से अधिक कर सकते हैं। तो किसान भाई, आशा करता हूँ कि जानकारी अवश्य पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो मैंने जैसे पहले भी आपसे कहा था कि अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं और नीचे अगर लाल अक्षर में सब्सक्राइब लिखा हो तो सब्सक्राइब को दबा दीजिएगा। साथ ही बेल आइकन घंटी का निशान आया होगा ऊपर आल लिखा हुआ, उसे भी आप दबा दीजिएगा, ताकि आपको जब भी मैं कोई ऐसी जानकारी इस यूट्यूब चैनल पर डालूं तो आपको सबके पहले नोटिफिकेशन मिल सके। तो इसी के साथ जय जवान, जय किसान, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलता हूँ अगले नेक्स्ट वीडियो में। जय।